नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सल्मान स्वागत करते हूँ आप सभी का ट्रेंटिंग वर्ल्ड में तो फाइनली लेटेस वीडियो गेंडर आपने देखा कि शैनास गिल किस तरहीके से अपने इशारे करती हुई नजर आनकी अपने हाथ के मगर उसके बाद एक बाद और बहुत बड़ी सामने आ रही है कहीं न कहीं सिडनास की तरफ से हमारे को इशारे मिलते हुए नजर आ रहा है मगर इस वीडियो से यहाँ पर यह सब जाहिर होता है कि इनका प्यार कितना ज़्याद ओफिशल हो चुका है मगर जिस तरह के से बात आई थी जोरावर की सामने और उसके बाद से शैनास गिल अपनी हाथ का इशारा देती हुई नजर आई थी प्यार का रिलेक्शन का जो खुलासा होता जा रहा है और यह प्यार का अपने धीरे-धीरे करके खुलासा करते जा रहा है बाराल ये तो आने वाली वीडियोस के अंदर या फिर अपडेट्स के अंदर ही हमारे को देखना होगा कि क्या रहता है और इनके प्यार का सीन बट अब ज्यादा टाइम नहीं है कि इनका प्यार जो है वो जल्दी से पूरा खुलासे से बाहर निकल कर आजाएगा और अच्छे तरीके साफिशल हो जाएगा बट यहाँ पर इंगेजमेंट का भी बहुत जल्दी हमारे सामने आने वाला है तो इनफेक्ट हमें करना होगा इसका थोड़ा बहुत वेट बट आई थिंग हम वेट करेंगे तो जाहिर सी बात है किसे डिनास को भी सपोर्ट कर पाएंगे इनकी शादी को भी और जोरावर यहाँ पर फाइनली बात कंफरम हो जाती है कि शेनास गिल का किस तरीके से स्टनास स्टोरी सामने आता है और इस स्टनास स्टोरी में शेनास गिल अपने फैंस को एक अच्छा सा इचारा देती हुई नज़र आती है मगर यहाँ पर इनफेक्ट एक बात बहुत बड़ा सवाल खड़ा कर रही है वो क्या है वो इनफेक्ट बात ये है कि क्या सिडनाज ने अपने प्यार को ओफिशल कर लिया है घर के अंदर ही या फिर इनकी इंगेजमेंट की बात जो है वो पूरी इनके बीच में खुलासे से हो चुकी है बट फैंस के बीच में आनी देरी रह गई है फैंस के बीच में जो है वो आनी बात जो है वो बाकी रह गई है तो फिलाल क्या केना चाहिए इस बारे में आपकी opinions क्या हैं इसके अंदर सही कहा मैं नहीं कहा जल्दी से नीचे मुझे comment करें बताइए वीडियो को लाइक भी कर लेजी चैनल पराना है और इसे तुड़ी updates री regular आप तक पहुचाई आती है तो जल्दी से करिए मारे इस चैनल को भी subscribe और मिलते हैं फिर next वीडियो में